हेलो गाइज, नमस्कार, स्वागत करता हूं आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल Bestan Need में। गाइज आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिया के सबसे मोस्ट बैंक fi Money के बारे में, यानी कि गाइज Federal Bank के बारे में आज के इस वीडियो में हम आप सबको बताने वाले हैं कि गाइज Federal Bank में जो है आप किस प्रकार से अपना अकाउंट ओपन करेंगे। अपना अकाउंट ओपन करने के बाद जो है आपको अपना अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड, आपका डेबिट कार्ड होता है, फ़ोनपे, यूपीआई इस्तेमाल कैसे करेंगे, ए टू जेड प्रोसेस जो है आप सबको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो गाइज वीडियो पे आप बने रहें। गाइज वीडियो को हम आगे बढ़ने से पहले आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लें, क्योंकि गाइज यहाँ पे जो है आपको बैंकिंग और फाइनेंशियल रिलेटेड वीडियो देखने को मिल जाता है। गाइज fi Money में सबसे बेहतरीन सुविधा आपको ये मिल जाता है कि यहाँ पे आपको बिना इंश्योरेंस कराए यहाँ पे पाँच लाख का इंश्योरेंस आपको फ्री में मिल जाता है। यानी कि गाइज सिंपली आप अपना अकाउंट ओपन करते हैं तो गाइज यहाँ पे जो है पाँच लाख का इंश्योरेंस मिल जाता है। उसके बाद गाइज यहाँ पे सबसे बड़ा बेनिफिट ये मिल जाता है कि आपको यहाँ पे कोई रुपया मेंटेन करके नहीं रखना है, बिल्कुल जीरो बैलेंस अकाउंट है। और गाइज यहाँ पे जो है आपको कोई फीस, कोई यहाँ पे एक्स्ट्रा चार्ज जो है आपसे नहीं लिया जाएगा। गाइज अदर बैंक में जो है आपसे सर्विस चार्ज लिया जाता है, एटीएम फीस लिया जाता है, बट गाइज यहाँ पे जो है आपको चीज़ देखने को नहीं मिलेगा। उसके बाद गाइज यहाँ पे विड्रॉलिंग देख सकते हैं। विड्रॉल जो है आप एनी एटीएम, किसी भी एटीएम से जो है आप यहाँ पे अपना पैसा निकाल सकते हैं, डाल सकते हैं। और गाइज यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है चौबीस इंटू सेवन, यानी कि गाइज यहाँ पे जो है आप आ, कभी भी जो है इसके हेल्पलाइन नंबर पे बात कर सकते हैं, अपनी जो भी दिक्कत है आप यहाँ से जो है प्रॉब्लम सॉल्व करवा सकते हैं। गाइज अकाउंट ओपन करने के बारे में हम बात करें तो गाइज अकाउंट ओपन जो है थोड़ी सी लंबा प्रोसेस है, जो कि आपको इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना होगा। गाइज इसका लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया। सिंपली गाइज वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से आप अपना अकाउंट ओपन करते हैं तो गाइज आपको जो है वहाँ पे पाँच सौ निन्यानवे रुपये का कैशबैक मिल जाता है, जिसको सीधे आप अपने खाते में ट्रांसफर कर सकते हैं। और गाइज अकाउंट ओपन करने के बाद जो है उस बैलेंस को आप निकाल सकते हैं।
जब आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो ये आपको सीधे आपकी गूगल प्ले स्टोर में रिडायरेक्ट करती है। यहाँ पे आपको fi Money जो एप्लीकेशन है इसको डाउनलोड करना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं वन लैक्स प्लस डाउनलोडेड है और यहाँ पे गाइस ये जो बैंक है बहुत बेहतरीन काम कर रही है। तो सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना होगा। दोस्तों एप्लीकेशन इंस्टॉल होने के बाद आप इस ऐप को ओपन करेंगे। जब ओपन करेंगे तो आपके सामने fi Money का यूजर इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी जो एप्लीकेशन है वो ओपन हो रही है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं। सबसे पहला मिलता है साइन अप एंड दूसरा मिलता है साइन इन। आपको यहाँ पे गाइस साइन अप पे क्लिक करना है। जब यहाँ पे आप साइन अप पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको अपनी टेन डिजिट की मोबाइल नंबर फिल करनी है। तो गाइज यहाँ पे अब आपको अपने खाते के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक करानी है आप वो मोबाइल नंबर फिल करेंगे। यहाँ पे दोस्तों मोबाइल नंबर फिल करने के बाद आप नेक्स्ट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको कुछ परमिशंस मांगी जा रही है तो आप परमिशंस देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपके नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा ताकि आपका जो नंबर है उसको वेरीफाई किया जा सके। तो यहाँ पे आप अपनी ओटीपी इस बॉक्स में फिल कर देंगे। तो गाइज मोबाइल नंबर को ओटीपी के साथ वेरीफाई करने के बाद अब आपसे कुछ यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स मांगी जा रही है। सबसे पहले यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी फिल करनी होगी। आपके फ़ोन में जो भी आपका ईमेल होगा वो आपको दिख जाएगा। आप अपनी ईमेल सेलेक्ट करेंगे। ईमेल सेलेक्ट करने के बाद गाइज यहाँ पे आपको अपनी कंप्लीट फुल नेम लिखनी है। आपके पैन कार्ड में जो भी आपका नाम है आप वही नेम यहाँ पे फिल करेंगे। तो फटाफट से यहाँ पे हम अपनी कंप्लीट नेम फिल कर लेते हैं। अपनी कंप्लीट नेम फिल करने के बाद आपको नीचे एक नेक्स्ट का बटन मिलता है, आप नेक्स्ट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो दूसरा पेज ओपन होता है तो यहाँ पे हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो दोस्तों अब आपको यहाँ पे रेफरल कोड का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे सबसे नीचे आपको continue without a finite code, तो यहाँ पे दोस्तों आप continue without F I N I code पे क्लिक करेंगे। अब आपके पास इनकी टर्म्स एंड कंडीशंस देखने को मिलती है, आप इसको नेक्स्ट करेंगे। दोस्तों यहाँ पे अब आपको अकाउंट ओपनिंग जो प्रोसेस है वो स्टार्ट करना होगा। यहाँ पे आप अपना पैन कार्ड का नंबर फिल करेंगे, नीचे आप अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे, उसके बाद आप नेक्स्ट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप फादर्स का अपने फुल नेम लिखेंगे, मदर्स का फुल नेम यहाँ पे आप फिल करेंगे। अगर आपको अपनी अकाउंट में नॉमिनी ऐड करना है तो आप ऐड नॉमिनी पे क्लिक करके नॉमिनी ऐड कर सकते हैं। ये जो डिटेल्स है फिल करने के बाद यहाँ पे आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शंस आएगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको नीचे एक नेक्स्ट का आइकन नजर आएगा, आप नीचे नेक्स्ट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको अपनी आधार कार्ड का नंबर शेयर करना होगा, आपका 12 डिजिट का आधार नंबर यहाँ पे आप लिखेंगे। अपनी आधार नंबर फिल करने के बाद यहाँ पे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपके आधार कार्ड से जो भी आपका नंबर लिंक होगा उस पर आपको एक 6 डिजिट की ओटीपी भेजी जाती है। तो यहाँ पे आपको जो भी ओटीपी मिला होगा आप इस बॉक्स में अपनी ओटीपी फिल कर देंगे। आधार ओटीपी फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप नीचे एक साइन का ऑप्शन आएगा, आप टिक करेंगे। टिक करने के बाद यहाँ पे दोस्तों टाइम लगता है, आपकी जो आधार कार्ड है उसको वेरीफाई किया जाता है। तो यहाँ पे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपसे कुछ परमिशंस मांगी जा रही है, आप यहाँ पे परमिशंस दे देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको एक वेरिफिकेशन करनी होती है। यहाँ पे आप नीचे देखेंगे स्टार्ट वेरिफिकेशन का एक आइकन नजर आएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो आपका फेस होगा उसको कैप्चर किया जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों आप स्टार्ट वेरिफिकेशन पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको एक वेरिफिकेशन करना होता है। जब आपको यहाँ पे अपनी फेस को कैप्चर करना होता है और आपके स्क्रीन पे कुछ नंबर्स दिखाए जाते हैं जो कि आपको बोलना होता है, और उसके बाद जब आप बोल लेते हैं तो यहाँ पे आपका जो ये पिक्चर है वो कंफर्म कर लेता है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको बताना है कि आपको यहाँ पे जो डेबिट कार्ड मिलेगा उस पर आप क्या नेम प्रिंट कराना चाहते हैं, वो यहाँ पे आपको ऑप्शंस नजर आ जाता है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपके आधार कार्ड पे जो भी आपका एड्रेस दिया जाता है वो एड्रेस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। नीचे आपको एक बॉक्स मिलता है, उसको आप टिक करेंगे और नेक्स्ट वाले ऑप्शंस। और यहाँ पे दोस्तों अब आपको यहाँ पे कुछ परमिशंस देने होते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आप इसको एक बार स्वाइप करेंगे। स्वाइप करने के बाद आप अपनी लोकेशन की परमिशंस देंगे और यहाँ पे आप एसएमएस की परमिशंस देंगे।
तो दोस्तों यहाँ पे अब आपको अपनी सिम कार्ड को एक बार वेरीफाई करना होता है। जैसे ही आप अपनी सिम कार्ड को यहाँ पे वेरीफाई कर लेते हैं, आपका जो अकाउंट है वो सक्सेसफुल ओपन हो जाता है। आप अपनी सिम वेरीफाई करेंगे और वेरीफाई करने के बाद आपका जो अकाउंट नंबर है वो आपको मिल जाता है। साथ में यहाँ पे आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड भी मिल जाता है और जो fi Money की इंटरनेशनल डेबिट कार्ड है वो आपके घर पे fi Money यहाँ पे विद इन सेवन डेज़ के अंदर भेज देती है। आप अपने अकाउंट से यूपीआई की बहुत ही आसानी से इस्तेमाल कर पाएंगे। आपको जाना है कोई भी यूपीआई ऐप्स में और वहाँ पे आपको Federal Bank लिंक करना है और Federal Bank लिंक करके यहाँ पे आप अपना अकाउंट कंप्लीटली यूज कर सकते हैं। साथ में दोस्तों यहाँ पे आप fi Money का मोबाइल बैंकिंग भी यूज कर सकते हैं। आपने जो ऐप से अकाउंट खोला है इसी में इस अकाउंट की कंप्लीट आपको ट्रांजैक्शन मैनेज करने का ऑप्शंस नजर आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों इस वीडियो में डेमो पर्पस के लिए बता रहा हूँ, तो यहाँ पे हमने अकाउंट ओपन नहीं करके दिखाया है, मैंने आपको लास्ट प्रोसेस तक बता दिया है कि कैसे यहाँ पे आपको अकाउंट ओपन करना है। यहाँ पे बस जैसे ही आप अपनी सिम को वेरीफाई करते हैं आपका जो अकाउंट है वो सक्सेसफुल ओपन हो जाता है। दोस्तों यहाँ पे हम सॉरी बोलना चाहते हैं, मैं आपको ये कंप्लीट वीडियो बना के नहीं दे सका बिकॉज यहाँ पे हमें अकाउंट नहीं खोलना है। मेरा ऑलरेडी इस बैंक में अकाउंट है तो यहाँ पे मुझे अकाउंट नहीं खोलना है। चलिए दोस्तों इस वीडियो को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप हमें comment कर सकते हैं, मैं आपको इंस्टेंट रिप्लाई।